नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष फिर से एक बार आपके सामने। आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा और भी बहुत सारे ऐसे वीडियोस कोरोना से रिलेटेड मैंने पहले भी किया है। उन सब में मैंने एक ही चीज़ कहा है कि कोरोना खुद जानलेवा नहीं है। कोरोना का डर पैदा करके आपको फंसाया जा रहा है। फंसते आप लोग हैं जो लोग बेवकूफ़ हैं। जी हाँ, फिर से बोलूँगा, वही लोग फंसते हैं और सफ़र करते हैं जो लोग अव्वल दर्जे का बेवकूफ़ है। मैं कुछ लोगों की बात करना चाहता हूँ जो मेरे पिछले वीडियो था, वहाँ पर कुछ लोगों ने कमेंट करके बोला कि तुमको कुछ नहीं मालूम, तुम डॉक्टर हो ना, तुमको कुछ नहीं मालूम कोरोना के बारे में, इतने सारे लोग क्यों मर रहे हैं दुनिया में। वही घिसा पिटा सवाल जिसका जवाब मैंने कितनी बार दे दिया है, आज उन बेवकूफ़ लोगों के लिए ये वीडियो समर्पित है। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा कि ये बेवकूफ़ लोग क्यों सफ़र करते हैं और कोरोना जो पॉजिटिव होता है उसके बाद लोग क्यों मरते हैं। पहले के वीडियो में बताया है, फिर मैं आपको पॉइंट करके बताऊंगा शॉर्टकट में, आप अच्छी तरह से इसको लिख के रख लीजिए। सबसे पहली बात, लोगों को कोरोना पॉजिटिव क्यों हो रहा है, उसके बहुत सारे कारण हैं। चाहे वो किट गलत हो, सही हो, वो तो अलग बात है। बेसिक चीज़ ये है कि लोगों की immunity कम है। जो बेवकूफ़, जो हरामखोर लोग पूछ रहे थे कमेंट में, बार बार मैंने जवाब दिया है, फिर भी वो लोग बोल रहे हैं कि तुम डॉक्टर हो ना, तुमको मालूम नहीं है, इतने सारे लोग मर रहे हैं, बकवास कर रहे हो। मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूँ, उन बेवकूफ़ लोगों को बोलना चाहता हूँ, उन दिमाग के जो कूड़ दिमाग बोलते हैं ना, वो दिमाग उनका काम नहीं करता, सिर्फ एक तरफ देखते रहते हैं। उन लोगों के लिए सुनो अच्छी तरह से, जिनकी immunity कमज़ोर रहती है सालों साल, आज तक तो कोई ऐसी बीमारी नहीं आई थी कि तुम लोगों के दिमाग में थोड़ा अच्छा ख्याल आए। तुम लोग दिन ब दिन अपनी immunity खुद कमज़ोर कर रहे थे, अपने पैरों में खुद कुल्हाड़ी मार रहे थे। कैसे? अपने डेली रूटीन को देख लो। शुरू होता है चाय से, दूध से, अच्छा देसी गाय का दूध तुमको तो पचेगा नहीं, तुम लोग खाओगे नहीं, उसको मांस करके खाओगे, बकरी को मांस करके खाओगे, लेकिन अच्छा वाला जो देसी गाय का दूध हो, बकरी का दूध हो, वो स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, immunity बूस्टअप करता है। वो नहीं पियोगे, वो यूज़ नहीं करोगे, पैकेट वाला यूज़ करोगे, घटिया केमिकल वाला दूध यूज़ करोगे, वो तुम्हारे लिए अच्छा है, बहुत ही अमृत है। जर्सी वाला यूज़ करोगे, जिसको इंजेक्शन दे दे के दूध निकाला जाता है, वो वाला यूज़ करोगे। अभी तो दूध वाला एटीएम आ गया है, घटिया किस्म का दूध। जितने भी ये केमिकल मिला हुआ, जो पैकेट वाला, जो रेडीमेड मिलता है ना, तुम लोगों की immunity ख़राब करता है, तुम लोगों को पता नहीं है। जो लोग वो दिन ब दिन इस्तेमाल करते हैं उनका immunity क्या होगा, चाहे वो इंडिया में हो, चाहे वो फॉरेन कंट्रीज़ में हो, जहाँ भी इस तरह के घटिया किस्म के चीज़ यूज़ करते हैं, immunity कमज़ोर होता है। फिर आते हैं पानी का, जो कि जीवन कहा जाता है जिसको, ठीक है। दिन भर में बहुत सारे पानी पीते हैं आप, लेकिन वो पानी कैसे पीते हैं? नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल है। उसमें जो मिनरल्स होते हैं उन-, उनको निकाल दिया जाता है। आरओ, मिनरल आरओ और दूसरे एक्वागार्ड जैसे कंपनियों की तरफ से वो जो शुद्ध पानी का जो फैलाव होता है, वो लोग बोलते हैं ना एडवर्टाइजमेंट में, उससे क्या होता है, पानी का जो नेचुरल जो कंटेंट है वो मर जाता है। वो पानी आप पियोगे तो आपकी immunity कैसे स्ट्रांग रहेगी? नहीं रहेगी। खुद अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। जो नेचुरल वाटर है उसको मैं उसमें तुलसी डालो, उसको तांबे में रखो, उसको गर्म करके ठंडा करके पियो, that's the best, सबसे बढ़िया है वो। कितना भी एक्वागार्ड लगा लो, उसमें से कोई समाधान नहीं होगा तुम्हारी immunity को बूस्टअप करने के लिए। कुछ लोग तो इतने बेवकूफ़ हैं, ज़िंदगी भर फ्रिज वाला पानी पीते रहते हैं। फ्रिज में पानी रखो, पियो ठंडा पानी, तो उनकी तो immunity ख़राब होगी। यही सब वो कारण है। खाना खाते हो तुम लोग, अनाज किस तरह का खाते हो, जिसमें बहुत सारा केमिकल फर्टिलाइज़र मिला हुआ होता है। गाय रखोगे तभी तो जो अच्छा वाला फर्टिलाइज़र है, जो बायो फर्टिलाइज़र है, वो यूज़ होगा। उनको मार के खा जाओगे तुम लोग तो केमिकल फर्टिलाइज़र ही तो यूज़ होगा। फिर उसमें जो उगेगा उसमें क्या खाक होगा जो तुम लोग खाओगे और तुम्हारी immunity स्ट्रांग होगी। बस दिखोगे गोल मटोल, लेकिन अंदर कुछ नहीं होगा। एक छोटा सा वायरस बैक्टीरिया आएगा, तुम लोगों की तिल मिला जाएगी।
प्रॉब्लम यही हो रहा है, तुम लोगों की जो डेली रूटीन है, ठीक से खाओगे नहीं, ठीक से सोओगे नहीं, दिमाग में एंजाइटी डिप्रेशन पैदा करोगे, अनचाहे सवाल, ये जितने भी चीज़ें हैं तुम लोगों की immunity ख़राब करती है। और तमाम वो वर्ल्ड वालों की जिनकी भी मौत हुई है, जिनकी भी पॉजिटिव हुई है, उनकी immunity कमज़ोर कर रही थी, इसीलिए वो लोग इन्फेक्टेड है। ये समझने की कोशिश करो। कोरोना को कोई शौक नहीं है तुम्हारे बॉडी में आकर घुसने का। तुम लोग खुद उसको बुला रहे हो, इनविटेशन देकर बुला रहे हो अपने शरीर में, अपनी immunity कमज़ोर करके बुला रहे हो। वो उसका शरीर देखता है, उसको उसके शरीर को चयन करता है जिसकी immunity कमज़ोर होती है। खुद अपनी immunity सुधारो ना, खुद अपने आप को सुधारो ना, वो छोड़ के चला जाएगा तुम्हारे शरीर को। कोरोना को मारना कोई आसान नहीं है, मार नहीं सकता उसको कोई। ये आप पहले अपने दिमाग में डाल लो, वो तुम्हारे साथ रहेगा, हमेशा के लिए रहेगा। वो कहीं दुनिया से आया नहीं था, तुम्हारे दुनिया का उपज है। चाहे वो म्यूटेशन हो, सिंपल हो, कुछ भी हो, नोवेल कोरोना हो, कुछ भी हो, फलाना हो, ढिमका हो, कोई भी हो, तुम्हारे साथ वो रहेगा जब तक तुम अपने जो सेहत का ख्याल नहीं रखोगे, अच्छी चीज़ों का ख्याल नहीं रखोगे, वो तुम्हें छोड़ के नहीं जाएगा, वो तुम्हें इन्फेक्टेड करता रहेगा। उसका वैक्सीन बन नहीं सकता, उसका दवाई बन नहीं सकता, बहुत ही मुश्किल है। बनेगा भी तो उसका साइड इफ़ेक्ट बहुत है। सबसे बढ़िया चीज़ है अपनी immunity को कमज़ोर होने से बचाओ, उसको स्ट्रॉन्ग करो, नेचुरल चीज़ें यूज़ करो, देसी गाय का दूध, अच्छा वाला पानी, उबला हुआ ठंडा हुआ पानी, अच्छा वाला बायो फर्टिलाइज़र यूज़ हुआ अनाज, ठीक टाइम पे सो, ठीक टाइम पे खाओ। बाहर के देशों से क्या कंपेयर कर रहे हो अबे तुम लोग? बाहर के देश वो लोग गोबर खाते हैं। कौन सा गोबर? जर्सी गाय वाला गोबर खाते हैं वो लोग। उसमें भी कोई ठीक चीज़ नहीं है। देसी गाय का गोबर खा लेते, ठीक होता तुम्हारे लिए। वो लोग जर्सी गाय का गोबर खाकर बड़े हुए हैं, पाव रोटी खाते हैं, डबल रोटी, पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सब घटिया नाले में डालने वाली कूड़े चीज़ें खाते हैं वो लोग। तुम क्या कंपेयर कर रहे हो उन लोगों को? क्या कंपेयर कर रहे हो तुम लोग? घटिया चीज़ खाते हैं वो लोग, उनकी immunity तो वैसे ही कमज़ोर होगी। अमेरिका वाले वो जितने भी ये लोग मर रहे हैं, ब्राज़ील वाले, सब इनकी ऐसे ही होगी। वैसे ब्राज़ील तो अभी अच्छा है, हमारे इंडियन ब्रीड का जो देसी गाय वो लोग ले रहे हैं, थोड़ा उनकी सेहत अभी अच्छा है। लेकिन ये अमेरिका वाले क्या कंपेयर कर रहे हो तुम लोग? अरे हिंदुस्तान विश्वगुरु है, सारे चीज़ों को सीखता है वो, और तुम लोग इन घटिया अमेरिका वालों के साथ कंपेयर करते हो जो लोग पिज़्ज़ा बर्गर खाकर बड़े हुए हैं, उनकी तो immunity वैसे भी कमज़ोर होगी। थोड़े थोड़े सर्दी जुकाम बुखार से ये लोग फटाफट मर जाते हैं, चटपट मर जाते हैं। कोरोना से सिर्फ नहीं, ऐसे कई नॉर्मल ऐसे मरते आ रहे हैं ये लोग। कुछ भी थोड़ा हुआ ये लोग फटाफट मर जाएंगे, क्योंकि इनकी immunity कमज़ोर है। इन लोगों ने खुद अपने पैर काट लिए हैं, उनके साथ कंपेयर मत करो। अपना जो भी देश का जो संस्कृति है उसका ख्याल रखो, तुम्हारा ठीक होगा। कोरोना इसी के कारण पॉजिटिव होता है। और अब जाने के बाद उनकी मौत क्यों हो रही है, उसका कुछ पॉइंट है। सबसे पहला है, गलत दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है। जो लोग हॉस्पिटल जाते हैं उनकी ही मौत होती है, गलत दवाइयों का इस्तेमाल। कई बार मैंने एग्जाम्पल्स बहुत देखे हैं, जाने के बाद कुछ नहीं दिया जाता उनको, सिर्फ जिंकोबिट और कुछ गैस्ट्राइटिस टैबलेट, रबीप्राजोल हो, ओमिप्राजोल हो या पेंटोप्राजोल हो, ऐसे कुछ टैबलेट्स दिया जाता है गैस के लिए, बस। ये कोई ट्रीटमेंट है? कुछ नहीं। ज़्यादातर जगह पर यही किया जाता है, ज़्यादातर जगहों पर, इसलिए लोगों की मौत होती है। ख्याल नहीं रखा जाता, कोई पूछता भी नहीं उनको, इसलिए मौत हो रही है। कोरोना के वजह से नहीं है, गलत ट्रीटमेंट के वजह से हो रही है। दूसरी चीज़, उनको जो दिमाग में उनका एंजाइटी टेंशन होता है, उनको डरा दिया गया है, उनको सोशली बॉयकॉट किया जाता है, उसके कारण मौत हो रही है। समझ में आया? आप लोग बेवकूफ़ जो सवाल पूछ रहे थे कमेंट में, समझ में आ रहा है कुछ? उसी के कारण मौत हो रही है। ऐसे और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसके कारण मौत हो रही है उनकी, कोरोना के वजह से नहीं। तो अपने दिमाग से हटाओ इस चीज़ को, करेक्शन कर लो, आज ही करेक्शन कर लो, वरना आने वाले दिनों में जो और भी बहुत सारे वायरस ये लोग डिटेक्ट करेंगे ना, उससे तुम्हारी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी, बर्बाद हो जाओगे तुम, कुछ नहीं कर पाओगे। वैसे तो बहुत सारे लोग बर्बाद हो ही रहे हैं, लॉकडाउन शटडाउन के चक्कर में आत्महत्या कर रहे हैं, पागल हुए पड़े हैं, पैसा नहीं है खाने को, भूख से बिलख कर मर रहे हैं। यही हो रहा है, इसके कारण लोग मर रहे हैं। यही immunity कमज़ोर करती है। अभी लॉकडाउन शटडाउन खुलने दो, कितने लोग बीमार पड़ के मरेंगे तुम लोग देखना। हॉस्पिटल में लाइन लगेगी, लाइन, कतारें लगेंगी अलग अलग बीमारियों के। ज़्यादातर लोग पागल बने हुए होंगे, एंजाइटी डिप्रेशन वाले पागल, दिमागी तौर से पागल, जो माइंड वाला जो साइकेट्रिक जो डिवीज़न है ना, वहाँ पर लाइन लगेगी लोगों की। देखना तुम लोग, यही करना चाहते हैं वो लोग, यही उनका षड्यंत्र है। तुम लोग समझ नहीं पा रहे हो, अकल वाले अंधे हो तुम लोग। जो लोग बेवकूफ़ ये कमेंट करके पूछ रहे हो ना, अकल वाले अंधे हो तुम लोग। अभी भी वक्त है, सुधर जाओ, नहीं तो मरोगे, बिलक बिलक कर मरोगे, सब मरोगे और तुम लोग ऐसे ही देखते रहोगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thanks a lot, नमस्कार।